नमस्ते जी।
हाँ जी, नमस्ते।
तो सर मैं आपकी वीडियो बहुत दिनों से देख रहा था और मैं एग्री भी करता हूँ आपकी बातों से, लेकिन एक ऐसा मतलब एक ऐसा पॉइंट आता है जिससे मैं एग्री नहीं कर पाता हूँ आपसे।
अच्छा।
वो होता है, हाँ वो वो होता है रिजर्वेशन के ऊपर।
अच्छा जी। हुँ।
जब आप रिजर्वेशन देने की बात करते हैं तो आप अ, ये- आप छोटी जातियों को रिजर्वेशन देते हैं तो मैं उस पर एग्री करता हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो रिजर्वेशन है वो छोटी जातियों को देने से बेहतर है कि आप गरीबों को रिजर्वेशन दें। छोटी रिजर्व रिजर्वेशन को छोटी जातियों को देने से बेहतर है कि आप इस इस रिजर्वेशन को आप कैंसिल करें और हटाए इस लॉ को और गरीबों को रिजर्वेशन दे, वो ज्यादा बेहतर है।
अच्छा जी। हुँ, हुँ। अच्छा, गरीबों को रिजर्वेशन देके आप क्या कीजिएगा?
देखिए मैं मैं ये क्यों कह रहा हूँ, मैं आपको समझाता हूँ कि
थोड़ा रुक जाइए, थोड़ा थोड़ा रुकिए थोड़ा।
देखिए जैसे कि मेरे पापा अ, चलिए मैं बोलूंगा तो नहीं, लेकिन मेरे पापा गवर्नमेंट जॉब करते हैं और डिफेंस में है।
हुँ।
तो मेरे पापा है छोटी रैंक पे और मेरे पापा के जो ऑफिसर है अ, जो बड़ी रैंक पे है, तो हम हैं जनरल में आते हैं, हम राजपूत हैं और वो जो बड़ी रैंक पे है तो उनको रिजर्वेशन मिला था इसलिए वो ऑफिसर बने हैं अभी, है ना।
हुँ। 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 हुँ।
तो तो आप समझ, तो जब उनका अब जब अब वो डेवलप हो गए, अब वो सत्ते में है, वो अब अपने रिजर्वेशन का फायदा उठा के अब वो उस स्टेज पे आ गए कि अब उनको आगे आने वाली जो पीढ़ी है, उनके आगे आने वाली जनरेशन, उनको रिजर्वेशन की जरूरत नहीं है।
हुँ, हुँ। हुँ।
और लेकिन लेकिन मेरे पापा जो उनसे छोटे पे काम करते हैं और हम मिडिल क्लास में आते हैं, तो जब उनका बेटा एग्जाम देगा किसी भी जैसे यूपीएससी इन सब का, तो उनको रिजर्वेशन मिलेगा लेकिन मुझे रिजर्वेशन नहीं मिलेगा।
अच्छा। हुँ।
क्या आपको ये चीज सही लगती है? आप कुछ बोलेंगे इस पे?
हुँ। हाँ, बोलेंगे ना। बोल बोल बोलना आप शुरू कर रहे हैं, अभी तो मैं सुन रहा था। ये बताइए कि आप जाति से राजपूत हैं?
जी जी जी, बोलिए।
अच्छा, आप कितने ज- पीढ़ी से राजपूत हैं?
आ, इतना तो नहीं पता मुझे
अच्छा, नहीं पता। अच्छा, मान लीजिए जब पहले अच्छा, दादा भी राजपूत थे।
लेकिन मेरे दादा भी राज हाँ हाँ बोलिए।
अच्छा, दादा भी राजपूत थे। अच्छा, ये बताइए जब एक बार आप राजपूत जन्म ले लिए हैं, तो आपको कभी ऐसा लगा है कि चलो यार एक बार राजपूत बन गया, अब रिजर्वेशन छोड़ देते हैं राजपूत का और चलो एससी एसटी बन जाते हैं, दलित बन जाते हैं, थोड़ा-सा मैला-वैला ढोते हैं, नीचे गरीब जग झुग्गी अरे रुको भाई, इतना देर बोले हो तो मुझे भी तो बोलने दीजिए ना।
जी जी देखिए जी, देखिए मैं बता अच्छा हाँ हाँ बोलिए। जी बोलिए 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 बोलिए।
तो क- तो आप जो है ना, जो कास्ट वाली बात होती है कि थोड़ा-सा कहते हैं कि भाई जाति वाला रिजर्वेशन हम छोड़ देते हैं और चलते हैं ना थोड़ा-सा अ, झुग्गी-झोपड़ी में रहते हैं, जितना धन-दौलत है ये सब छोड़ देते हैं, दे देते हैं ना, जो गरीब है उनको कहते हैं यार तू जा राजपूत बन जा, धन-दौलत मेरा सारा चीज़ तू ले ले, तेरी जगह पर मैं आ जाता हूँ। अपना रिजर्वेशन जो है राजपूत होने का छोड़ के आके झुग्गी-झोपड़ी में रहते हैं, मैला साफ करते हैं, नालियाँ साफ करते हैं और थोड़ा-सा फटे-पुराने कपड़े पहनते हैं, थोड़ा-सा अ, दिक्कत में रहते हैं। तो फिर हम लोगों को लगता है कि हाँ, चलो भैया जो है अ, आपने रिजर्वेशन कभी छोड़ा है? तो अभी जो रिजर्वेशन दिया जा रहा है एससी एसटी को, ये भी रिजर्वेशन छोड़ लेते 1-2 पीढ़ी के बाद। अभी आपने क्या किया है हाँ, अभी आपने पता है क्या किया है?
बहुत अच्छा, सही बोल रहे हो, बिल्कुल। जी बिल्कुल सही बोल रहे हैं।
अभी आप लोगों ने क्या किया है कि आप भी राजपूत हैं, आपके पिताजी भी राजपूत हैं, आपके दादाजी भी राजपूत हैं, उससे पहले ना जाने कितने पीढ़ी तक आप राजपूत रहे हैं। अच्छा, राजपूत होने का बेनिफिट क्या मिला है कि अभी एक कॉलर आए थे, वो बता रहे थे कि उनके जो है राजपूत बोलते हैं कि कोई हमको जो है देख ले तो उसको तो हम गोली मार दें, नज़र उठा के हमको देख ले। तो भैया इतना लंबा तगड़ा रिजर्वेशन आप लोग न जाने कितने हज़ार साल से, कितने हज़ार साल क्या मतलब हज़ार साल से भी अगर आप उठा रहे हैं। ये तो हज़ार साल से जब उठा रहे हैं तो हज़ार साल ये वाला भी रिजर्वेशन कॉन्स्टिट्यूशनल चलने दीजिए ना, इसमें क्या दिक्कत आ रही है? भई अगर आप जो है एक पीढ़ी से उठाए होते, एक पीढ़ी से आप राजपूत होते हैं, तब कहते हैं कि अगली बार मैं राजपूत नहीं हूँ, तो उसी तरह से एससी एसटी में भी आ जाता है कि भाई एक पीढ़ी से ये गरीब हैं, एक पीढ़ी से एससी एसटी हैं, तो अगली बार नहीं रहेंगे, ब- ब्राह्मण हो जाएँगे। आपने कास्ट के आधार पर उनको जो है पीछे रखा है, आपने कास्ट के आधार पर उनको भेदभाव जारी किया है, आपने कास्ट के आधार पर लाभ लिया है कि आप राजपूत हैं, क्षत्रिय हैं, राजा हैं, आप ब्राह्मण जो है अपने जात के नाम पर उसने रिजर्वेशन लिया है कि वो वेदों को पढ़ सकता है, दूसरा कोई वेद पढ़ेगा तो कान में सीसा डाल देगा। किस आधार पर? जाति के आधार पर, उसके वर्ण के आधार पर। ये आपने तय किया है आज तक।
चलिए।
रुके थोड़ा, तो ये जब तय किया है आपने जाति के आधार पर रिजर्वेशन लिया है, तो गरीबी के तो आधार पर लिया नहीं कि भैया जो गरीब होगा उसको वेद नहीं पढ़ने देंगे, जो गरीब होगा उसको मंदिर में नहीं घुसने देंगे, जो गरीब होगा उसको राजा नहीं बनने देंगे, जो गरीब होगा उसको ब्राह्मण नहीं बनने देंगे। अगर गरीबी के नाम पे आपने ये चीज़ किया होता तो फिर हम कहते कि भैया रिजर्वेशन गरीबी के आधार पे होनी चाहिए। आपने गरीबी के आधार पर नहीं किया है, तो नहीं किया है तो किस मुँह से सवाल खड़ा कर रहे हैं कि गरीबी के आधार पर रिजर्वेशन मिलनी चाहिए? बताएँ मुझे। हुँ।
चलिए, आपने बोला कि ज- ये जो आप वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं आपने, तो आप ये आपने आप किसके लिए कर रहे हैं?
हुँ।
मेरे दादा पर दादा के लिए कर रहे हैं या आप मेरे लिए कर रहे हैं? क्योंकि ये सब जो आप बोल रहे हो वो मैंने तो नहीं किया, तो आप तो यही बोल रहे हैं कि जो गलती मेरे दादा पर दादा ने की उसकी सजा मुझे मिले, आप यही कह।
हुँ। हुँ। हाँ, बड़ा अच्छा आपने सवाल किया है कि आपके जो दादा-परदादा ने गलती की, उसकी सज़ा आपको सज़ा कहाँ मिल रही है? अरे भई, जी सज़ा तो इन लोगों को मिल रही है जिनके रुकें, जब आपने क्वेश्चन कर लिया है तो आंसर भी सुनें।
देखिए, आपने दो मिनट बोला, मुझे दो मिनट में बोलने का चांस नहीं मिलेगा?
अरे अरे यार! आपने आपने क्यों क्वेश्चन क्यों दाग दिया? आपको मैंने बोलने का मौका देता हूँ तो आप ही बोलते रहिए ना, क्वेश्चन दागोगे तो मुझे उत्तर देना पड़ेगा, जब उत्तर दूँगा तो सुनना पड़ेगा फिर।
चलिए बोले फिर।
आपने हाँ, आप आपने क्वेश्चन दागा कि भई अ, आपके दादा-परदादा ने गलती की है, तो आपके दादा-परदादा ने गलती की है, उसकी सज़ा उनके बच्चे भी तो भुगत रहे हैं, उनकी सज़ा हम तो भुगत रहे हैं।
भई आपके दादा परदादा ने गलती की, आपने पीछे कर दिया, हज़ार साल से हम लोगों को पीछे कर दिया, हमारे पूर्वजों को पीछे कर दिया, जिसकी सज़ा ये है कि हमारी कम्युनिटी जो है आज तक उठ नहीं पाई है। जिसकी सज़ा ये है कि आज भी भारत के जो सबसे पीछे दबड़े पीछे, चाहे सोशल अ, रूप से हो, चाहे एजुकेशनल रूप से हो, चाहे आप अ, पॉलिटिकल रूप से ही देख लीजिए या फिर आप इकोनॉमिकल रूप से, हर रूप से हज़ार साल से पीछे हैं। इसके इस इसकी सज़ा क्या है? आज हम लोग इसलिए पीछे हैं क्योंकि आपके बाप-दादाओं ने गलती की है। आपके बाप-दादाओं की गलती की सज़ा हम भुगते और आप नहीं भुगते हैं। आप ये कहना चाहते हैं हमें? और क्या भुगत रहे हैं आप सज़ा?
मैं बोलूं?
रुकिए, और क्या गलती आप सज़ा भुग र-, भुगत रहे हैं? पूरा आपने 100% रिजर्वेशन रखा, आपने 100% रिजर्वेशन रखा और आज की डेट में आप अभी भी 50% से ज्यादा रिजर्वेशन ले रहे हैं। Fifty percent, fifty point five percent open seat आपके लिए खुली हुई है। अभी भी आप 100% हमें नहीं दिए हैं। एक बार को अगर आप हमें 100% देते अगले 1000 इयर्स तक, जिस तरह से आप लोगों ने 100% रिजर्वेशन लेकर रखा हुआ था, तब हम कहते कि भैया आ, 1000 साल बीत गया तो चलो अब बराबर हो गया है। आपने 100% भी नहीं दे रखा है। और कितने साल हुए हैं अभी रिजर्वेशन लगे हुए? मात्र 74 इयर्स।
सर बोलने दीजिए ना प्लीज।
रुके रुके,
सर
अरे यार आप माइक मत ऑन करें, या तो आप अपना दुरुस्त करके आए वो चीज, क्योंकि आप माइक ऑन करते हैं डबल साउंड आती है। तो या तो अगर 74 इयर्स, या तो 74 इयर्स जो है इसको 1000 इयर्स में कन्वर्ट होने दीजिए, भले ही 7%, 7.5%, 15% ही रिजर्वेशन मिल रहा हो, लेकिन इसको कम से कम 1000 इयर्स होना चाहिए। जब तक 1000 इयर्स इसलिए बोल रहा हूं कि आप लोग का अभी देख के लगता है कि अभी आप लोग जो है कास्ट डिस्क्रिमिनेशन हटाने वाले नहीं हैं, और जब तक कास्ट डिस्क्रिमिनेशन पूरी तरह से खत्म नहीं हो जाता है, जिस आ-, जाति के आधार पर आप लोगों ने कास्ट डिस्क्रिमिनेशन बना रखा है, तब तक ये रिजर्वेशन जारी रहेगा। अब एक मिनट थोड़ा रुकिए यहाँ पे। वरुण जी लिखते हैं, बी वादी के बेटे को टेम्पल रिजर्वेशन क्यों मिलना चाहिए? अच्छा, ब्राह्मणवादी के बेटे को, हाँ ये बिल्कुल सही कहा है आपने, इस पर अभी ये नहीं बात करेंगे ना, इनको सिर्फ एस सी एस टी रिजर्वेशन से मतलब है, इनको अभी ब्राह्मणों की रिजर्वेशन, राजपूत ठाकुरों इनकी रिजर्वेशन से अभी इनको नहीं दिक्कत है। अच्छा, प्रदीप परमार लिखते हैं, सर स्वामी नारायण के बारे में जानना चाहता हूँ। अच्छा प्रदीप परमार, इस पर हम लोग चर्चा करेंगे स्वामी नारायण पे कभी। हाँ बताएं, नो रिजर्वेशन बताइए।
देखिए सर, आपने तीन मिनट बोला तो आप मुझे बोलने दीजिएगा।
हाँ दूंगा, बिल्कुल दूंगा, बोलने बोलिए।
चलिए ठीक है।
हम्म।
तो आपने जो बोला कि उन्होंने जो गलती की तो उनको आज तक सजा मिलती आ रही है, तो मैं भी तो वही बोल रहा हूँ, जिनको सजा मिल रही है आज वो गरीब है, उनको रिजर्वेशन दे। मुझे इस बात से कोई तकलीफ नहीं है क्योंकि हमारा देश ही डेवलप करेगा एट द एंड। लेकिन जो- वो सजा जो मेरे पापा के ऑफिसर है जिनकी सैलरी एक लाख रुपए, उनको अब उनको कैसे सजा मिल रही है? उनको तो सजा नहीं मिल रही है ना। वो तो उनको जब मेरे से ज्यादा मार्क्स आएगा तो उनको, और मेरा जब उनसे ज्यादा मार्क्स आएगा तब भी उनका सिलेक्शन हो जाएगा, मेरा नहीं होगा। लेकिन वो तो मुझसे ज्यादा अमीर थे, उनको अब कैसे सजा मिल रही है? जो गरीब है उनको सजा मिल रही है तो उनको रिजर्वेशन दे। तो मैं मैं मना नहीं कर रहा गरीबी के आधार पे, तभी तो मैं बोल रहा हूँ गरीबी के आधार पे दे रिजर्वेशन। और दूसरी बात जो आपने बोली, उम, दूसरी बात जो आपने बोली कि अ, हमें जो रिजर्वेशन फिफ्टी परसेंट मिलती है, तो देखिए ये रिजर्वेशन हमें फिफ्टी परसेंट नहीं मिलती है, इसमें आप ओबीसी और एस सी एस टी वाले भी आ सकते हैं अगर वो हमसे अच्छा कॉम्पीट करते हैं, लेकिन उनके लिए जो रिजर्वेशन है उनमें हम नहीं जा सकते। समझ रहे हैं ना आप? तो मैं ये कहना चाह रहा था कि गरीबी के आधार पे मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि गरीब वो तो भुगत नहीं रहे, उनके पापा को रिजर्वेशन मिला और अ, मुझे बहुत अच्छा लगा कि उनके पापा आज मेरे पापा के ऑफिसर है, लेकिन उनके बेटे को नहीं मिलना चाहिए, ये मैं बोलना चाह रहा हूँ, क्योंकि वो मुझसे ज्यादा अमीर है, हमसे ज्यादा अमीर है वो। हेलो।
अच्छा, ए- अभी 1 मिनट बचा है और बोल लीजिए आप।
जी जी, नहीं नहीं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, मुझे इतना ही बोलना था।
अच्छा जी, इतना ही बोलना था। तो चलें अब आप अब माइक म्यूट कर लीजिए, मैं बोलता हूँ आपको, जवाब देता हूँ आपको। हाँ, देखिए आपने अभी क्या कहा कि भई आपका जो आपकी सबसे बड़ी दिक्कत ये आ रही है कि आपके कोई अ, जो फ़ादर हैं, उनका कोई सीनियर है, उनको रिज़र्वेशन मिला हुआ, वो रिज़र्वेशन का अपना प्रतिनिधित्व का लाभ ले रहे हैं। आज वो लाभ ले रहे हैं तो आपको दिक्कत हो रही है। इतने सालों से पिछले थाउज़ेंड ईयर से आपके बाप-दादा जो है राजा बन गए थे और एससी-एसटी को जो है नोक पे रखते थे नीचे, तब आपको कभी आपके पूर्वज को दिक्कत नहीं हुई और सिर्फ़ एक पीढ़ी क्या अ, रिज़र्वेशन मिल गया अ, रिज़र्वेशन क्या उनका अपना हक मिल गया क्योंकि आपने इतने सालों से हक मार के रखा था। इतने सालों से हक दिया होता रुक नहीं, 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 1 मिनट 1 मिनट आप मेरे बीच में नहीं, आप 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 ए, नहीं आप बीच में बीच में नहीं उहुँ।
सर आप आप जो सर ये सुनिए, नहीं नहीं नहीं, आप ये बीच में आप गलत बोल रहे हैं, आप बीच, सॉरी सर, सॉरी सर, सॉरी।
देखिए, अब मैंने आपसे क्या कहा कि आप जब बोलेंगे मैंने शांति से सुना ना, उल्टे 1 मिनट और भी दिया, जब मैं बोलूँ तो बीच में ना क्रॉस करें। आपने इतने सालों से जब नहीं हक दिया, आज जब एक ही पीढ़ी को जब मिल गया, आप इतने साल तक राजा रहे हैं, आज तक किसी ने इन लोगों ने भी उस समय आवाज़ उठाई होगी, आपने नहीं दिया हक, उल्टे मारा-काटा। आज एक पीढ़ी बन गई तो तुरंत आपको चुल मच गई। अरे भैया, आपने जितने साल तक आपने डिस्क्रिमिनेट किया है, कम से कम उतने साल नहीं तो उसके आधे साल तक भी इनको हक मिलना चाहिए। अगर कोई चीज़ पीछे चली जाती है, देखिए कोई बच्चा मान लीजिए कि कोई बच्चा जो है 10वीं क्लास तक पढ़ लिया और कोई बच्चा अभी एक भी क्लास नहीं पढ़ा है, वो अभी तो उस 10 क्लास उससे पीछे है ना, तो कम से कम उसको 10 साल नहीं समय दोगे तो 5 साल तो समय दोगे उसको बराबरी आने के लिए। कहोगे कि भैया 1 साल में तू 2-2 साल पढ़ ले, हालाँकि उस पर डबल बोझ डाल रहे हो, वो उतना अच्छा तब भी नहीं बन पाएगा क्योंकि आप डबल बोझ डाल के जल्दी से उसको पूरा करना चाहते हो। तो हज़ार साल आपने डिस्क्रिमिनेशन किया है तो 500 साल तो दोगे। आप एक ही पीढ़ी में इतने पीड़ित क्यों नज़र आ रहे हो? अपने को इतना पीड़ित दिखा दिए कि भई सामने वाले को फ़ायदा हो गया। अरे भाई आपके जो राजपूत हैं, जाके देखो ना ल लैंड्स कितने लिए हुए हैं, आपने इतने जो राजा हैं, जब इंदिरा जब देश आज़ाद हुआ, इंदिरा गांधी ने क्या बनाया था, सबके जब राज छीने थे, तब जाके उसने उनको अ, सालाना इतने-इतने पैसे देती थी। कितने लाखों-लाखों रुपए उनको दिए जाते थे उस समय, जब लाखों रुपए की कीमत बहुत ज़्यादा होती थी, तब उनको इतने पेंशन मिलते थे। आप बताइए कितने एससी-एसटी को इतने फ्री में पेंशन मिले हैं कि भैया आप लोग इस देश के मूल निवासी हैं तो आपको पेंशन दी जाती है, राजाओं को क्यों दी गई? उस बारे में तो आपने किसी ने आवाज़ नहीं उठाई कि इनको फ्री में कैसे दे दिया। एससी-एसटी को लैंड उनका छीन-छीन के कोई और लेके बैठा हुआ था, उसको फ्री में पेंशन दी जा रही है, क्योंकि वो चीज़ अब सरकार ले रही है तो। और जिनका छीन के ऑलरेडी जो पीड़ित थे उनके बारे में सब चुप हैं। तो यहाँ पे आप लोगों की आवाज़ नहीं खुलती है, इतना बड़ा आपने रिजर्वेशन ले रखा है। और यहाँ पे एक पीढ़ी में अगर कोई बंदा, अच्छा दूसरा चीज़ क्या है, आपने कहा कि फिर आपके जो रिजर्वेशन है उसमें वो लोग आ सकते हैं और उनके रिजर्वेशन में आप नहीं जा सकते। आप मुझे बता दीजिए ओबीसी एससी एसटी का कितना प्रतिशत रिजर्वेशन है और कितनी प्रतिशत उनकी जनसंख्या है? क्या वो अपने जनसंख्या के प्रतिशत से ज्यादा आ गए हैं? अगर नहीं आए हैं तो क्यों नहीं आए हैं? आपको तो ये भी नहीं पता होगा कि एससी जब ओबीसी जनरल में था 1992 तक था, जब ओबीसी आप जनरल में था तो ओबीसी को कोई सीट नहीं मिलती थी, सारा का सारा जो है आप लोग सो कॉल्ड अपर कास्ट सारा कैप्चर कर ले जाते थे। फिर जो है मंडल कमीशन इस बात पे ले आता है कि ओबीसी को सीट नहीं मिल रही है, भैया इनके लिए इसमें सब रिजर्वेशन निकाला जाए, 27% का रिजर्वेशन का कंसेप्ट आता है। आपने एक सीट नहीं दी अपने में से। मुझे याद है, मैं पूरा डेटा आप उठा के देख लीजिएगा, आप लोगों ने एक सीट नहीं दी ओबीसी को। फिर सरकार ने एक चीज तय किया कि भैया अब जितनी वैकेंसी आएगी तो अलग से 27% और वैकेंसी क्रिएट की जाए ताकि ओबीसी को दी जाए। जनरल का जितना भी रिजर्वेशन था उस समय का, एससी एसटी को मिलता था 15% के करीब में, पंद्रह बाईस ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, या बाकी पूरा का पूरा ब्राह्मण आपका सो कॉल्ड जो है ये अपर कास्ट जो है इन ये लोग ले जाते थे। ओबीसी को तब भी आपने सीट नहीं दी, अलग से 27% क्रिएट करके उनको दिया गया है। तो ये आप लोगों की ये हालत है कि अभी भी आपका जितना भी जो रिजर्वेशन है उसमें कोई भी एससी एसटी ओबीसी नहीं जाता है। आप पूरा जांच करा लीजिए, सरकारी डिपार्टमेंट का पूरा ब्यूरोक्रेसी ब्यूरोक्रेसी जांच करा लीजिए, अभी भी जो हक मिलना चाहिए ओबीसी को 27% वो नहीं मिला है। अभी भी एससी एसटी को जो 22.5% मिलना चाहिए वो नहीं मिला है। अरे उनकी अपनी सीट तक का आपने नहीं दिया है, बाकी सारा लेके आप लोग खुद बैठे हुए हैं। आप बोल रहे हैं कि आप में कोई भी आ सकता है। ऐसे झूठ बोलने से नहीं चलता है, आंकड़े दिखाने पड़ेंगे आपको। बोलें क्या कहना चाहते हैं?
जी सर, आपने जो बोला, देखिए मैं जो कह रहा हूँ और आप कह रहे हो उसमें थोड़ा डिफरेंस है। आप आप हिस्ट्री को लेके चल रहे हैं, आप हिस्ट्री में बता रहे हैं कि आप उनके साथ इतने जुल्म हुए, लेकिन मैं जो कह रहा हूँ कि ज- हम दोनों, एक बच्चा अगर 2010 में पैदा होता है और अब मैं भी 2010 में पैदा होता हूँ, तो आज हम बारह साल के हो गए हैं, लेकिन हम दोनों ने नहीं देखा, हमने हिस्ट्री का जो डिस्क्रिमिनेशन है वो फेस नहीं किया।
हम्म। हम्म। हुँ। हुँ। हुँ।
इसलिए हमारे हमारे जो पूर्वज दादा, आप तो यही कह रहे हैं कि आकर मेरे पापा ने मुझे मर, किसी का मर्डर कर दिया तो मुझे भी उनकी सजा भुगतनी पड़ेगी।
हुँ। हुँ।
तो ये क्या कहीं त- किसी हद तक मुझे सही नहीं लग रहा है, ये बात किसी हद तक मुझे सही नहीं लग रही कि जो हिस्ट्री में हम मेरे पापा ने जो गलत किया, पापा ने नहीं किया, पापा पापा तो अ, मेरे दादा परदादा, मतलब आप कितनी पीढ़ियां पीछे ले जा रहे हैं, आप बोल रहे हैं कि उन्होंने गलत किया, तो मुझे उसकी सजा क्यों मिले, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा आप क्यों हमारे साथ ऐसी नाइंसाफी।
हुँ। अच्छा। अच्छा। हुँ। हुँ।
और जहां तक आप बहुत बात बोल रहे हैं कि रिजर्वेशन दो, तो मैं भी हूँ, मैं भी इनकी इसके साथ हूँ, क्योंकि अगर आपको कंट्री को डेवलप करना है तो आपको रिजर्वेशन गरीबों को देना पड़ेगा जी। लेकिन जो ये ये जो रिजर्वेशन जो धर्म, ये जो जातियां हैं, छोटी जाति जो डेवलप कर चुकी है, जो हमसे ज्यादा अमीर है, तो उनको रिजर्वेशन देने का कोई इम्पोर्टेंस ही नहीं लगता मेरे हिसाब से।
हुँ, हुँ।
लेकिन उनको रिजर्वेशन उनको मिलना चाहिए जो डेवलप नहीं कर पाए हैं।
हुँ।
आज आज तक तो जो स्टेशन पे भीख मांगते हैं, कोई जो अंडर बहुत पुअर है, वो उनको रिजर्वेशन मिलना चाहिए, चाहे वो जनरल हो, चाहे वो ओबीसी हो, एससी एसटी या कोई किसी भी धर्म कास्ट का हो, सबको मिलना चाहिए, लेकिन जो गरीब है, समझ रहे हैं ना?
हुँ, हुँ, हो हुँ। चलें, हो गया हो गया, टाइम हो गया आपका।
जी। जी सर।
अच्छा, यहाँ पे विवेक घाटे लिख रहे हैं, इससे बामनों को जाकर बोलना चाहिए कि राजपूतों का रिजर्वेशन पर क्यों आ, अतिक्रमण छोड़ दें, तीन परसेंट बामनों ने इनका भी रिजर्वेशन लूट लिया है। हाँ, बिल्कुल सही कहा है आपने, इनका एक्चुअल रिजर्वेशन किसने लूटा है ये इनको पता नहीं है। प्रयाग सिंह लिखते हैं, अभी तो आईएएस लेटरल एंट्री हो रही है। हाँ बिल्कुल, ये भी इनको नहीं पता होगा कि बैकडोर बिना परीक्षा के ही बैकडोर ये अपने को एंट्री करा रहे हैं। देखिए, आपने कहा कि हिस्ट्री की हम लोग बात कर रहे हैं, आज कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो रहा है। मैंने सामने आपको एक पेपर दिखाया है और ये भारत की जाने माने पत्रिका है और न्यूज़पेपर है। इसने यहाँ साफ-साफ लिखा है, no Indian institution is free of caste based discrimination in viva exam and interviews. अब ये मुझे बताइए, ये कौन से इतिहास में ये घटना घट रही है? ये आज हो रहा है ना। अगर आप किसी ओबीसी एससी एसटी को रिजर्वेशन नहीं देंगे, वो उसके साथ कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन होगा वाइवा एग्जाम और इंटरव्यूज में, एंड देन उसको एंट्री ही नहीं दी जाएगी। ये किस आधार पर तय होगा? कास्ट बेस पे हो रहा है। और ये सर्वे रिपोर्ट है, और ये आज की सर्वे रिपोर्ट है, मैं किसी हिस्ट्री की बात नहीं कर रहा। हिस्ट्री की तो बात तब हो रही है कि जब आप लोग इतने बेरहम बन रहे रहे, बनते रहे। आज आप चले हैं हम लोगों को मानवता का पाठ पढ़ाने, जो अपने बाप दादाएं आपके हजार साल से नहीं सीख सके।
सर आप आप मत बोलिए, आप हमारे पूर्वज बोलिए, हमारे पूर्वज बोलिए।
रुके, नहीं, ह- हमारे कभी नहीं बोलूँगा मैं। हमारे कभी नहीं बोलूँगा मैं। मैं आप इसलिए बोलता हूँ क्योंकि आप लोगों के अंदर मानवता नहीं होती है। अगर आपके अंदर मानवता होती तो आप लोग सबसे पहले पता है क्या करते हैं? सबसे पहले आप ये कहते हैं कि भैया जिनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हुआ है, हम लोग पूरी तरह से क्षमा माँगते हैं। जैसे चर्च ने क्षमा माँगी है गैलीलियो की हत्या की, कि गैलीलियो को हम लोगों ने तड़ीपार कर दिया, हमने उसके साथ बुरा किया, हम उसकी क्षमा याचना माँगते हैं। आप लोगों के अंदर अभी इतनी मानवता नहीं डेवलप हो पाई है कि अभी भी आप लोग वाइवा में, एग्ज़ाम में, इंटरव्यू में कास्ट डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं। कास्ट देख के आप लोग नौकरी देते हैं और आप बोल रहे हैं कि भाई रिजर्वेशन गरीबों को। आप ये बताइए यहाँ पे लिखा हुआ है कि गरीबी देख के डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। अगर गरीबी देख के हो रहा होता तो मैं कह देता कि भैया हाँ, गरीब गरीब जो है उनको दे दो रिजर्वेशन। यहाँ आप लोग जो है डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हो कास्ट बेस पर और आप कह रहे हो हिस्ट्री में हिस्ट्री की नहीं बात कर रहा, आप पढ़िए, खुद पढ़िए यहाँ पे, देखिए क्या लिखा हुआ है। पढ़िए तो ज़रा, पढ़िए नो रिजर्वेशन पढ़िए।
जी जी सर, मैं आपकी बातों को समझ रहा हूँ, आप क्या कहना चाह रहे हैं वो।
नहीं, पढ़िए पढ़िए क्या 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 नहीं ये पढ़िए ऊपर क्या लिखा है हेडलाइन। हेडलाइन पढ़िए ना क्या लिखा हुआ है। अरे नो रिजर्वेशन मैं आपसे बोल रहा हूँ, ये पढ़िए ना ये क्या लिखा हुआ है।
सॉरी सर, माइक ऑन नहीं हो रहा था, माइक ऑन नहीं हो रहा था। No Indian institution is free of cost caste based discrimination in viva exams and interviews.
hmm. हाँ, क्या मतलब होता है इसका?
जी।
क्या मतलब होता है?
कोई भी अ, अपने नीचे कर दिया सर।
कर लीजिए, फिर से दिखा देता हूँ।
मैं समझ रहा हूँ आपकी बातों को।
नहीं, आप नहीं समझ रहे हैं, आप पढ़िए ना इसका मतलब बता दीजिए क्या होता है?
चलिए आप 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 कहना क्या चाहते हैं इस आर्टिकल के हिसाब से, आप वो बताइए।
आप जो है ना सिर्फ़ बता दीजिए कि क्या मतलब हुआ इसका। आप मतलब अच्छा इंग्लिश आप समझ पाते हैं ना, थोड़ा बहुत तो समझ पाते हैं। आप नहीं समझ पा रहे हैं इसका हिंदी अनुवाद तो बोलिए मैं बता देता हूँ।
जी। नहीं नहीं, ये ये वही बोलना चाह रहे हैं कि वाइवा और एग्जाम्स के इंटरव्यूज में जो नो इंडियन जो है free of caste based discrimination होता है आज भी, ये बोलना चाह रहे हैं।
अच्छा ये क्या कहा आपने? Free of?
जो ये बोलना चाह रहे हैं कि आज भी एग्जाम और इंटरव्यूज में डिस्क्रिमिनेशन होता है कास्ट को लेके। लेकिन अ, जी जी।
कास्ट को लेके। अच्छा ठीक है, अब रुकिए, रुकिए। अच्छा मान लीजिए कि कोई बंदा जो है वो अमीर ही है और वो बंदा जब वाइवा में जाएगा और उसके साथ कास्ट के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन होगा, तो वो बंदा को कैसे फिर अ, नौकरी मिलेगी?
जी।
वो तो गरीब भी नहीं है, वो तो अमीर है, लेकिन कास्ट उसका नीचा बता दिया गया है और उसके आधार पर वो डिस्क्रिमिनेशन कर दिया गया, तो वो तो कहीं का भी नहीं रहा, वो तो गरीब भी नहीं है और वो अम अ, वो फिर भी उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, तो वो कहाँ जाएगा? ऐसे लोग कहाँ जाएँगे? ये बताइए मुझे।
ओके सर, ये जो आप बोल रहे हैं ये एक एक्सेप्शन है।
हुँ। कहाँ एक्सेप्शन है?
ये देखिए, ये हम
1 मिनट रुकें, 1 मिनट रुकें, ये रुकिए, रुकिए, रुकिए।
रुकिए, हाँ बोलिए।
यहाँ पे लिखा है नो इंडियन इंस्टीट्यूशन मतलब समझ रहे हैं? क्या इसका मतलब हुआ?
हाँ हाँ हाँ।
पूरे भारत के इंस्टीट्यूशन की बात चल रही है, एक इंस्टीट्यूशन या एक्सेप्शन की बात नहीं चल रही है। यहाँ लिखा है नो इंडियन इंस्टीट्यूशन, कोई भी भारत का इंस्टीट्यूशन जो है वो फ्री नहीं है, जो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर रहा हो वाइवा में और इंटरव्यूज़ में। ये बात लिखी है यहाँ पे, एक की बात नहीं हो चल रही है।
अच्छा।
अब ये बताइए हुँ, बोलिए।
ये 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 किस किस चीज की वेबसाइट दिखाई आप इसका?
हाँ, ये वेबसाइट बता देता हूँ ना, ऊपर ऊपर पढ़िए ना क्या लिखा हुआ है।
ये वायर अरे ये तो ये तो प्राइवेट प्राइवेट वेबसाइट है।
हाँ, हुँ, द वायर। अच्छा, <chuckles> क्या कहा आपने?
अरे नहीं।
क्या कहा? 1 मिनट 1 मिनट क्या कहा वायर को?
ये तो प्र, प्रा, ये गवर्नमेंट का डेटा थोड़ी है ये आपके कि, किस चीज से आप इसको उठे?
अच्छा। अच्छा, किसका डेटा है? अच्छा, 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 अच्छा।
ये तो ये आप नहीं आप
अच्छा, भारत में न्यूज़ मीडिया अच्छा 1 मिनट रुक जाइए, थोड़ा रुक जाइए।
जी।
भारत में जो न्यूज़ मीडिया है, वो कौन-कौन से गवर्नमेंट की होती है, थोड़ा बताइए तो मुझे? भारत में गवर्नमेंट अ, जो मीडिया है, जो मीडिया संस्थान है, वो कौन-कौन से गवर्नमेंट के हैं?
अच्छा चलिए ठीक है ठीक है मैं
बताइए।
जी ठीक है। तो ये डाटा किस बे, बेस पे निकाला गया है इसमें लिखा है कुछ? आप सिर्फ मुझे हेडलाइन पढ़
भैया ये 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 जो द वायर है ना, ये भारत की प्रतिष्ठित जो भारत के जो प्रतिष्ठित होते हैं, जिनको कहा जाता है कि एक रिकॉग्नाइज़्ड या फिर कहा जाता है कि जो अ, वेल मीडिया प्रतिष्ठान होते हैं, उसमें से एक है। ऐरा-गैरा नहीं है, छोटा-मोटा नहीं है ये। वायर जो है ना इसके इसके हाँ, ये वायर की अपनी जो इसकी सर्वे होती है, ये रिपोर्ट को ऑथेंटिक माना जाता है और भारत का कॉन्स्टिट्यूशन में आपको पता है कि नहीं पता है कि जो चौथा स्तंभ है उसको मीडिया कहा गया है।
मैंने तो सु,
अगर कोई खराब प्रदर्शन कर रहा है तो उसको हटा दिया जाएगा। ये जी न्यूज़ नहीं है कि जो अ, उसमें चिप लगा दिया, क्या नाम है 2000 के नोट में चिप लगा हुआ बता दिया और भक्तजन जो है प्रचार कर रहे हैं कि 2000 के नोट में चिप लगेगा, ज़मीन के नीचे भी गाड़ दोगे तो अ, उससे सैटेलाइट से पता कर लेगा, वैसा ये मीडिया नहीं है। ठीक है ना? वैसी-वैसी मीडिया को लेके घूम रहे हैं आप लोग और आप बोल रहे हैं कि ये प्राइवेट है। मीडिया जो होती है वो प्राइवेट इंस्टीट्यूट वो इंडिपेंडेंट होती है, वो प्राइवेट और गवर्नमेंट नहीं होती है। उसकी अपनी ऑथेंटिसिटी होती है, वो जो भी अपनी बातें कहते हैं वो ऑथेंटिक होती है और इसकी गारंटी पूरे मीडिया पे होती है। समझे? ये चीज़ होती है। चलें आप बताएँ मुझे कि ये जो हाँ, अच्छा एक दूसरा भी डेटा दिखाता हूँ ना, अभी तो एक डेटा मैंने दिखाया है आपको।
चलिए मैं बोलूं। चलो।
तो पू- पूरी डेटा देख लीजिए ना, अभी आप जो बोल रहे हैं डिस्क्रिमिनेशन की, तो चर्चा हो ही रही है तो पूरी चर्चा हो जाए। एक दूसरा आर्टिकल है।
तो आप आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ या आप अभी तक नहीं समझ?
अ, मैं आपको वही चीज़ दिखा रहा हूँ ना जो आप द- देख देखकर अनजान बन रहे हैं। ये ज़रा पढ़िए तो ये क्या लिखा हुआ है?
Why are there no OBC professors in central universities? Ji.
हाँ जी। क्या लिखा हुआ है?
Why are there no OBC professors in central universities? ये किस वेबसाइट पे सर?
इसका हिंदी मतलब क्या होता है? थोड़ा पब्लिक को समझा दीजिए तो क्या होता है इसका मतलब?
सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में क्यों ओबीसी प्रोफेसर्स नहीं है आज तक?
हुँ। हम्म, अब देखिए ओबीसी जब सेंट्रल यूनिवर्सिटी आ गई, वहाँ पे ओबीसी की संख्या भारत में कितने परसेंट है, आपको आइडिया है?
जी बताइए कितने परसेंट है?
आप बताइए ना, आपने जब इतना बता रहे हो कि भाई गरीबी के आधार पे होना चाहिए, तो थोड़ा बहुत तो रिसर्च किया होगा ना कि ओबीसी का कितना जनसंख्या है, कितना प्रतिशत है, बताएँ।
मेरे हिसाब मेरे हिसाब से तो बीस इक्कीस शायद, है ना?
20-21% है। जनरल की कितनी संख्या है?
जी। जनरल की पचास साठ।
जनरल की 50-60? कौन सी यूनिवर्सिटी से आप पढ़ के आ गए हो डिबेट करने के लिए? एससी एसटी की संख्या कितनी है? थोड़ा गूगल कीजिए तो।
अच्छा जी, ओबीसी की तो बीस से इक्कीस है, इतनी तो मुझे पता है।
अच्छा, इतना आपको पता है।
और जी।
कमाल है भाई साहब, कहाँ-कहाँ से आप रिसर्च करके आते हो, कैसे आप लोग डिबेट करने आ जाते हो जब आप लोगों को इतनी छोटी-छोटी जानकारियाँ नहीं होती है, हैं? आप बोल रहे हो कि 20%
जनरल जनरल की फोर्टी वन परसेंट है सर।
किस, किसकी? जनरल की?
जी।
अच्छा अच्छा, और ओबीसी की कितनी है?
Twenty one.
21। अच्छा, एससी एसटी की कितनी है?
S C S T की सर है इसमें सिक्सटीन परसेंट बता रहा है जी।
कौन से, कहाँ से आप देख रहे हो?
गूगल।
थोड़ा सा शेयर कर दीजिए तो सबको दिखा दूं।
सर गूगल पे आप ही सर्च कीजिए, आपको भी यही रिजल्ट मिलेगा। मैं दूसरे फोन से सर्च कर।
आप बताइए ना। नहीं तो आप कुछ बताइए ना, कहाँ से देख रहे हैं, कौन से वेबसाइट से देख रहे हैं जो 20-21% आपको बता रहा है, तो दिखाना पड़ेगा ना पब्लिक को।
सर मैंने इसमें टाइप किया ओबीसी परसेंटेज इन इंडिया और इसमें data is for agriculture year 2018-19, इसके हिसाब से ब- बता रहा रहा है कि 17.24 करोड़ हाउस होल्ड में अच्छा 44.4% ओबीसी है।
अच्छा। देखिए आपने क्या देख लिया, यही चक्कर है ना कि आप सही से पढ़ते नहीं हो।
फोर्टी तो ओबीसी ट्वेंटी वन जी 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 twenty one point six percent OBCs है और ट्वेल्व पॉइंट थ्री के शेड्यूल ट्राइब्स है और twenty one percent other social groups.
हम्म, ये आपने देखा है यहाँ पे फोर्टी फोर, फोर्टी फोर पॉइंट, रुकिए एक मिनट, शेयर कर देता हूँ ना, शेयर करके दिखा देता हूँ।
जी मैंने सिर्फ हाँ जी कीजिए।
इंडियन एक्सप्रेस जो लिखा है वही तो दिखा रहे हो ना आप?
हम्म हम्म हम्म।
ये बताइए 44% जनसंख्या होने के बाद भी अगर किसी को कोई एक अ, प्रोफ़ेसर तक नहीं बन पा रहा है, इसका मतलब कि इतनी बड़ी जनसंख्या जो है वो क्या सक्षम ही नहीं है? देश की 44.4% जनसंख्या आप समझते हो? 44.4% में से एक भी कोई एजुकेशन सेंट सेंट्रल यूनिवर्सिटी में प्रोफ़ेसर नहीं है। इसका क्या मतलब है? ये कौन-सा ऐसा डिस्क्रिमिनेशन हुआ है कि ओबीसी जो है प्रोफ़ेसर नहीं बन पाया सेंट्रल यूनिवर्सिटी में? अब ये बताओ कि ये क्या ओबीसी सारे गरीब होते हैं क्या? बताओ हमें।
जी ज्यादातर जी ज्यादातर तो गरीबी।
ज़्यादातर गरीब होते हैं। मतलब देश के 44.4% लोग गरीब हैं। अच्छा, जब ये गरीब हैं, तो एससी-एसटी भी गरीब होंगे? हैं जी?
जी।
गरीब हैं, वो कितने परसेंट हैं?
जा, जी ज्यादातर तो
कितने परसेंट हैं वो?
वो ट्वेंटी नाइनटीन परसेंट के आसपास।
19% 19% यहाँ तो 21 पॉइंट कितना लिखा हुआ है?
हाँ हाँ ट्वेंटी वन परसेंट वही। नाइनटीन ट्वेंटी
21.6 21.6 और ये क्या लिखा है?
पढ़िए।
नहीं, ए 1 मिनट 1 मिनट, ये क्या दिखा रहा है? The data shows that of S step ये estimated 17.24 crore rural household, ये एग्रीकल्चर हाउसहोल्ड, ये कुछ और दिखा रहा है डेटा ये आपका। लेकिन फिर भी हम इतना भी मान लें, इतना भी अगर हम मान लें कि 21.6% और यहाँ पे 12.3 तो ये कितने हो गए?
जी।
21 और 12 कितने हो गए?
तीस पैंतीस के आसपास।
नहीं भाई साहब, ये ये जो है ना tribals S T and 21.7 other social group, ST इतना, तो ये हो गए अ, ये इ 21 और 12 कितने हो गए? एक 33 लगभग 33-34% ये। तो 34 पर चौ 44 और जो है 34 देश की इतनी जनसंख्या गरीब है? आप ये बताइए मुझे। देश की
ज्यादातर इसमें से गरीबी है सर।
तो ज़्यादातर इसमें गरीब हैं, तो बाकियों को फ़ायदा नहीं देंगे आप? भई ओबीसी में आपको पता है ओबीसी में ये बताइए तो ये ये मुझे बताइए अच्छा राजपूत
अच्छा अच्छा अच्छा। रिजर्वेशन रिजर्वेशन आप क्यों देते हैं? र- राजपूत?
अच्छा रिज़र्वेशन किस आधार पर दिया जाता है?
अरे का, कास्ट का कास्ट से मुझको कैसे बुला रहे हैं?
नहीं, मैं तो राजपूत बोला नहीं।
आपने बोला नहीं। आप अपनी स्ट्रीम बैक करके देखें।
मैंने कोई और बोल रहा है फिर आप अच्छा ए 1 मिनट 1 मिनट, आप ना माइक म्यूट करके रखें, डबल साउंड आ रही है, वहाँ से गड़बड़ हो रही है ये चीज़ें।
ये
डबल साउंड मत आने दीजिए, एक तो आप सही करके आते नहीं हैं, इसलिए चीज़ें गड़बड़ होती है। पहले एक चीज़ आप ये देखिए कि रिज़र्वेशन किस आधार पर दिया जाता है? बताइए तो मुझे।
रिजर्वेशन आपको अ, ये कास्ट के आधार पे देते हैं ना?
कास्ट के आधार पे दिया जाता है।
जी।
क्यों दिया जाता है?
ताकि आप डेवलप कर सकें। जो पिछड़ गए हैं वो लोग,
नहीं, मैं कास्ट हाँ, अच्छा। अच्छा, मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में राजपूतों को दिया गया है रिजर्वेशन।
जो पिछड़े हुए हैं वो,
राजस्थान में भी राजपूतों को रिजर्वेशन दिया गया है। महाराष्ट्र में मराठों की भी एक ब्रांच को रिजर्वेशन दिया गया है और अ, राजस्थान में राजपूतों के भी कई ब्रांच को रिजर्वेशन दिया गया है, ओबीसी में रखा गया है। क्यों रखा गया है? उनको क्यों रिजर्वेशन दिया गया है? थोड़ा जोड़ा ये बताइए हमें।
क्योंकि वो पिछड़े हुए थे, वो पिछड़े
है ना पिछड़े, किस आधार पर किस आधार पर पिछड़े थे?
अम, अच्छा मैं समझ रहा हूँ आप क्या बोलना चाह रहे हैं। वो माइनॉरिटीज थे, तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि अब हर माइनॉरिटीज को मिलना चाहिए। जी, यही कहना चाह रहे हैं।
अ मैं तो माइनॉरिटी की बात ही नहीं किया, मैं तो कह रहा हूँ राजपूतों को भी दिया गया है रिजर्वेशन। मध्य प्रदेश में राजपूत को रिजर्वेशन मिला है। आपको जो है यहाँ पे राजपूत को रिजर्वेशन मिला है, यूपी में भी कुछ राजपूतों को मिला है और आपके राजस्थान में भी राजपूतों को मिला हुआ है, राजपूतों की कई ब्रांच को मिला हुआ है।
जी।
हुँ।
सॉरी सर, ये मुझे पता नहीं था, लेकिन वो गरीब होंगे इसलिए मिला होगा।
क्या हो गए होंगे तो?
गरीब।
अरे भाई साहब, आपको कुछ नहीं पता है। चलें आप आप जो है ना समय ही बर्बाद कर रहे हैं, रुक जाएँ आप थोड़ा-सा, अब मैं कन्क्लूज़न दे देता हूँ। आप जो है सिर्फ़ समय बर्बाद कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं पता है कि आपके राजपूतों तक को रिजर्वेशन दिया गया है, ये तक आपको नहीं पता है। अच्छा, यहाँ पे कुछ सुपर चैट आई है, आप पे टिप्पणियाँ कई आई हैं, ये भी पढ़ लेते हैं। वरुण जी यहाँ लिख रहे हैं, इससे इस मानव को फोकस देखिए, इसको दलितों के साथ जो हुआ उसका कोई दुख नहीं है, ये अपने रिजर्वेशन पर ही बात किए जा रहा है, इसको दुख क्यों नहीं? हाँ, बिल्कुल सही कहा है आपने, इनको कोई दुख नहीं है। इतने कास्ट डिस्क्रिमिनेशन हो रहे हैं, दलितों के साथ ये चीज़ हो रही है, उनको अ, जॉब में वाइवा में उनको निकाल दिया जाता है कास्ट देख के, जाति देख के। इस पर इनको कोई चिंता नहीं है कि आज भी उनके साथ ऐसी घटनाएँ कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है। इनको बस इस बात की चिंता है कि कोई दलित जो है इनके पिताजी से आगे कैसे निकल गया, बस एक इनकी अपनी पर्सनल जो फ़ायदा है वो चीज़ दिख रहा है, जिसके कारण जो है ये जाति को यहाँ पे रिजर्वेशन को डिफेंड करने आ गए हैं। अच्छा, यहाँ पे जो है चलें वरुण जी और
सर आप समझे नहीं, आप मुझे बोलने देंगे तभी तो।
नहीं, आपको जितना मैंने बोलने दिया था ना वो काफ़ी था ना आपसे। कुछ पॉइंट बच गया हो तो लास्ट पॉइंट बोलना हो तो बोल सकते हैं। बस 1 मिनट लूँगा मैं।
चलिए लास्ट पॉइंट।
हुँ, बोल लीजिए।
चलिए मैं थोड़ा स्पीड में बोलता हूँ कि इन्होंने बोला कि मुझे परवाह नहीं है कि किसी कि ये कि इनके साथ गलत हो रहा है, तो मुझे बिल्कुल परवाह है।
आप कन्क्लूज़न दीजिए आप कन्क्लूज़न दीजिए ना, आपने क्या उम उम, जो किया।
और कंक्लूजन, अरे जो मैंने जो फर्स्ट, मेरी जो फर्स्ट लाइन थी स्ट्रीम की, वही मेरा कंक्लूजन था कि जो रिजर्वेशन है वो जाति के आधार पे से खत्म होके गरीबों गरीबों को मिलना चाहिए रिजर्वेशन, यही मेरा कंक्लूजन था।
हुँ। हुँ। हुँ।
और आपने अभी तक ये प्रूव नहीं किया कि गरीबों को क्यों नहीं मिलना चाहिए, सिर्फ जाति के आधार पे क्यों?
हुँ। हुँ।
कि, कि, क्या हमारे जो राजपूत है, ब्राह्मण है, जो जनरल है, क्या वो गरीब है, उनको रिजर्वेशन मिलने का कोई हक नहीं है?
हुँ। हुँ, हुँ।
आपने
चलिए वही चीज़ आप फिर से यहीं पे झूठ आपकी पकड़ गई। अभी अब मैंने आपको बताया कि आपके जो राजपूत हैं उनको भी रिजर्वेशन दिया गया है, आपके इवन जो है राजस्थान में भी रिजर्वेशन है, मध्य प्रदेश में भी रिजर्वेशन है, जहां-जहां राजपूत पिछड़े हैं, सामाजिक रूप से पिछड़े हैं, जहां पे आपके राजपूतों में कई कैटेगरी होती है, उसमें से कुछ राजपूत जो है सारा हड़प जाते हैं, ब्राह्मण सारा हड़प जाते हैं जनरल के सीट, और कुछ राजपूत ऐसे हैं, उनका कुछ ऐसा वर्ग है जिसको आप लोग राजपूतों में भी नीच बना रखे हो, तो उनको हक नहीं मिल पाता, तो उनको ओबीसी में डाला गया है, उनको ओबीसी में डाला गया है और उनको हक दिया गया है। ये चीज जो है आप बार-बार इस चीज को आप जानते नहीं हैं, आपने कभी रिजर्वेशन पे स्टडी तक नहीं किया हुआ है। इसी तरह से यादव वर्ग है, यादव वर्ग जो है ज-, जहां पे अच्छी स्थिति में है, जैसे आप देखें, अ, हरियाणा में अच्छी स्थिति में है तो वहां पे उसको रिजर्वेशन नहीं दिया गया है, जनरल में रखा गया है। लेकिन वही, अ, जो है यादव वर्ग जब वहां पे है, अ, यूपी में है या किसी अन्य राज्य में है, बिहार में है, तो उसको रिजर्वेशन दिया गया है क्योंकि वहां पे वो सोशली रूप से और, अ, इ-, ये एजुकेशनल रूप से पिछड़ा हुआ है। तो जहां-जहां पे पिछड़े हुए हैं वहां पे दिया जाता है। इसमें जाति जो है ना, स-, अगर रा-, अ, देखा जाता है कि कौन सी जाति जो है, जो मानक है, मानक कभी भी गरीबी नहीं है, क्योंकि गरीबी के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन भारत में बहुत कम होता है। यहाँ पे मेन जो डिस्क्रिमिनेशन है वो जाति के आधार पर है। आप पता नहीं कौन सी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से पढ़ के आए हैं कि आपको आइडिया ही नहीं है कि डिस्क्रिमिनेशन किस बात का है। मैंने पूरा दिखा दिया कि इंटरव्यू में कोई अमीर भी लड़का है लेकिन उसकी जाति देख के उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाएगा। ये भी चीज मैंने पूरी तरह कर दी।
सर ये ग्राउंड लेवल पे बिल्कुल गलत।
चुपचाप रहें, थोड़ा सा चुपचाप रहें। ग्राउंड लेवल आपसे सुनना नहीं है। इंटरव्यू ग्राउंड लेवल पे नहीं होता है, इंटरव्यू इंस्टीट्यूशन में होता है। मैंने आपको दो दो तीन तीन प्रूफ भी दिखा दिए हैं, तो यहाँ से पूरी तरह से आप डिबंक भी हो चुके हैं। चलें।